हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel. And this is the twenty first lecture. ये मेरा ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर है on the subject income tax. And आज इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक बहुत important chapter that is exemption from tax. और मैं कोशिश करूंगी कि दो से तीन लेक्चर वीडियोस में हम इस पूरे चैप्टर को फिनिश कर लें। तो चलिए एक बार मैं आपको शॉर्ट में बताती हूँ कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि what is exempted income, exempted income क्या होती है, ठीक है। और ये जो एग्जेम्प्टेड इनकम्स हम डिस्कस करेंगे इसको हम तीन कैटेगरी में करके पढ़ेंगे। सबसे पहला एम्प्लॉय के लिए कौन-कौन सी एग्जेम्प्टेड इनकम होती है, फिर इंस्टीट्यूशन के लिए कौन-कौन सी एग्जेम्प्टेड इनकम होती है, और उसके बाद हम देखेंगे कि ऑल द एसएससीज, जितने भी एसएससी हैं other than employee and institution, employee और इंस्टीट्यूशन को छोड़ के दूसरे जितने एसएससीज हैं उनके लिए कौन-कौन सी ऐसी इनकम है जो एग्जेम्प्टेड है, ठीक। तो ये सभी हमें टॉपिक इस चैप्टर में पढ़ने हैं, राइट। तो चलिए फिर आज का लेक्चर वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। एग्जेम्प्टेड इनकम, तो सबसे पहले तो ये जो वर्ड है एग्जेम्प्टेड, इसका मतलब पता होना चाहिए। तो एग्जेम्प्टेड का वैसे हिंदी में मतलब होता है छूट, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे कि एग्जेम्प्टेड इनकम यानी कौन सी ऐसी इनकम है, ठीक है, कौन सी ऐसी इनकम है जिसपे छूट मिल रही है, यानी जिसपे टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। यही मतलब हुआ ना, एग्जेम्प्टेड इनकम यानी कौन सी ऐसी इनकम है जिसपे छूट मिल रही है, यानी उस इनकम पे टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। तो वही चीज यहाँ पे लिखी है, exempted income is that income on which income tax is not chargeable. तो एग्जेम्प्टेड इनकम वो इनकम होती है जिसपे इनकम टैक्स नहीं चार्ज होता है, जिसपे इनकम टैक्स नहीं देना है, दैट इज एग्जेम्प्टेड इनकम। अब ये जो एग्जेम्प्टेड इनकम का टॉपिक है इसको हम तीन कैटेगरी में क्लासीफाई करके पढ़ेंगे, ठीक है। बताया था ना, एम्प्लॉय के लिए कौन-कौन सी एग्जेम्प्टेड इनकम है जिस पे टैक्स नहीं देना है, इंस्टीट्यूशन के लिए कौन-कौन सी एग्जेम्प्टेड इनकम है जिस पे टैक्स नहीं देना है, और उसके बाद ऑल द एसएससीज, एम्प्लॉय और इंस्टीट्यूशन को छोड़ के बाकी जितने लोग आते हैं, बाकी जितने एसएससीज आते हैं उनकी एक कैटेगरी है, ठीक है। तो एक एक करके हम इन कैटेगरी वाइज एग्जेम्प्टेड इनकम पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले किससे शुरू करें, चलिए पहले ये इससे शुरू करते हैं, ऑल एसएससीज, यानी जितने भी एसएससीज हैं, एम्प्लॉय को और इंस्टीट्यूशन को छोड़ के बाकी जितने भी एसएससीज हैं उनके लिए कौन-कौन सी ऐसी इनकम है जो एग्जेम्प्टेड है, ठीक है, कौन-कौन सी इनकम ऐसी है जिसपे उन्हें टैक्स नहीं देना है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली एग्जेम्प्टेड इनकम, तो हम पढ़ रहे हैं ऑल एसएससीज का केस, ठीक है, other than employee and institution, employee institution को छोड़ के बाकी सारे एसएससीज की कौन सी ऐसी इनकम है जिस पे टैक्स नहीं देना है।
तो सबसे पहली है एग्रीकल्चर इनकम। देखिए मैंने यहाँ पे सेक्शन भी लिखे हैं, ठीक है, सेक्शन सब सेक्शन। तो सेक्शन 10 सब सेक्शन 1 में बताया गया है कि एग्रीकल्चर इनकम, ठीक है, तो वो इनकम जो एग्रीकल्चर से डिराइव होती हो, ठीक है, एग्रीकल्चर इनकम जो है that is exempted from tax, वो एग्जेम्प्टेड है टैक्स से, ठीक। बट इसमें कंडीशन अप्लाई है। कंडीशन क्या है कि agriculture land must be situated in India, agriculture land India में होना चाहिए, प्लस इसके साथ कुछ और भी वैसे कंडीशन है। एग्रीकल्चर इनकम का जो चैप्टर है वो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे कवर कर चुकी हूँ, अपने पहले चैनल accounting masterclass पे कवर कर चुकी हूँ। तो आपको और डिटेल में और कंडीशन देखनी है तो आप वो वीडियोस रेफर कर सकते हैं, वो पूरा चैप्टर मैंने कवर किया हुआ है। तो यहाँ पे मैं इतना बता दे रही हूँ, जो एग्रीकल्चर इनकम है that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, बस शर्त है उसमें कंडीशन अप्लाई किया है कि agriculture land must be situated in India, ठीक है। तो ये पहली इनकम हो गई। दूसरी इनकम कौन सी एग्जेम्प्टेड होती है, that is sum received from HUF. ये इनके सेक्शन लिखे हुए हैं, ठीक है, सम रिसीव्ड फ्रॉम HUF। तो कोई भी इंडिविजुअल, ठीक है, जो मेंबर हो HUF का, HUF मतलब हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, तो कोई भी इंडिविजुअल जो मेंबर हो HUF का, ठीक है, उसे कोई भी सम अगर रिसीव हो रहा है, ठीक है, out of the income of the family, family की इनकम से उसको जो भी सम रिसीव हो रहा है, किसी भी मेंबर को जो HUF का मेंबर हो, ठीक है, किसी भी इंडिविजुअल को जो HUF का मेंबर हो, उसे कोई भी सम जो रिसीव हो रहा है that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड होता है, ठीक है, क्योंकि उस पर तो ऑलरेडी टैक्स दिया जा चुका है ना, HUF की इनकम पे तो ऑलरेडी टैक्स दिया जा चुका है, तो इसलिए जो भी इंडिविजुअल है जो HUF का मेंबर है उसे कोई भी अगर सम रिसीव हो रहा है तो that is exempted from tax, ठीक, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा जो है that is share of income of a partner in the firm, ठीक है, अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, और जो पार्टनर है फर्म का जो पार्टनर है उसका जो भी शेयर है, उसका जो भी हिस्सा है in the income of the firm, firm की जो भी इनकम है उसमें पार्टनर का जो भी शेयर है, पार्टनर का जो भी हिस्सा है, that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, क्योंकि जो इनकम ऑफ पार्टनरशिप फर्म है उस पर तो टैक्स पहले ही दिया जा चुका है ना, तो उस इनकम पे उस पार्टनर का जो भी हिस्सा है ना that is exempted from tax, ठीक। तो ये हो गया तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट, चौथी इनकम जो एग्जेम्प्टेड है टैक्स से, that is interest on money standing to the credit of individual in his NRE account, NRE account, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि सपोज करिए कोई भी इंडिविजुअल है, ठीक है, अगर उसको कोई भी इनकम डिराइव हो रही है, कोई भी इंडिविजुअल है उसे इनकम डिराइव हो रही है बाय वे ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, इंटरेस्ट के फॉर्म में अगर उसे इनकम डिराइव हो रही है उस पैसे पे जो उसके किस अकाउंट में है, एनआरई अकाउंट। एनआरई मतलब नॉन रेसिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट, इसी को एनआरई अकाउंट कहते हैं। नॉन रेसिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट पे जो भी मनी है, नॉन रेसिडेंट एक्सटर्नल अकाउंट में जो भी मनी है, उस मनी पे जो भी इंटरेस्ट के फॉर्म में जो भी इनकम डिराइव हो रही है उस इंडिविजुअल को, ठीक है। अंडर द एक्ट, ये जो फेमा एक्ट है, ठीक है, फेमा मतलब फेमा, वैसे FEMA and FERA, FEMA and FERA, अगर आप मेरे चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं, अगर रेगुलर आप मेरे चैनल से पढ़ाई करते हैं तो आप जानते होंगे मैं फेमा और फेरा के बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वैसे फेमा का मैं फुल फॉर्म बता देती हूँ। फेमा मतलब foreign exchange management act, foreign exchange management act, ठीक है, दैट इज फेमा। तो फेमा 1999 के अकॉर्डिंग, ठीक है, अगर कोई इंडिया में कोई भी बैंक है उसमें किसी इंडिविजुअल का, ठीक है, जो रेसिडेंट हो आउटसाइड इंडिया, जो इंडिया के बाहर रहता हो, ठीक है, और आरबीआई ने उसे परमिशन दी हो, तो उसके एनआरई अकाउंट में जो भी पैसा है उस पर जो भी इंटरेस्ट के फॉर्म में जो भी उसको इनकम डिराइव होती है, दैट इज एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड होती है। ठीक, ये बात समझ में आई। इसमें दो कंडीशन है, दो कंडीशन है। पहली कंडीशन क्या है कि that person resident outside India, वो पर्सन कहाँ रहता हो, इंडिया के बाहर, as defined in FEMA act 1999, ठीक है। और दूसरी कंडीशन क्या है कि आ, वो जो अकाउंट है दैट मस्ट बी परमिटेड, उस पर्सन को अकाउंट ओपन करने की परमिशन मिली होनी चाहिए आरबीआई से, ठीक है। तो ये दो कंडीशन फुलफिल होती है तो उस केस में वो जो इंडिविजुअल है उसके एनआरई अकाउंट में जो भी आ, पैसा है, जो भी मनी है, उससे जो भी इंटरेस्ट के फॉर्म में इनकम डिराइव होती है दैट इज एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड होती है, ठीक। तो ये हो गया चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट, पांचवा पॉइंट क्या है कि payment under Bhopal gas leak disaster 1985। तो हम जानते हैं 1985 में बहुत एक डिजास्टर हुआ था, भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम से जिसे कहते हैं, तो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। तो अगर कोई भी पेमेंट रिसीव होता है किसी पर्सन को, ठीक है, under this act Bhopal gas leak disaster act 1985 के तहत किसी पर्सन को अगर कोई पेमेंट रिसीव होता है, ठीक है, तो that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, लेकिन इसमें कंडीशन अप्लाई है। अच्छा, ये जो हर जगह मैंने स्टार में ऐसे बनाया ना, दिस इज कंडीशन, ये कंडीशन है। इसमें क्या कंडीशन अप्लाई है कि deduction has already been allowed, अगर उस पर्सन ने ऑलरेडी उस पर डिडक्शन ले लिया है तो दैट इज नॉट एग्जेम्प्टेड, वो जो अमाउंट होगा वो एग्जेम्प्टेड नहीं होगा अगर उसको उसने डिडक्शन में ऑलरेडी ले लिया है तो, ठीक है। तो ये इसकी कंडीशन अप्लाई है। बाकी जो भी पेमेंट रिसीव होता है वो आ, आ, इस एक्ट के तहत जो भी पेमेंट रिसीव होता है दैट इज एग्जेम्प्टेड, अगर उस पर डिडक्शन नहीं लिया हो तो, ठीक। ये हो गया पांचवा पॉइंट। छठा पॉइंट क्या है? छठा है compensation of disaster, compensation of disaster. तो अगर आ, कोई भी अमाउंट रिसीव होता है किसी इंडिविजुअल को, कोई भी अमाउंट रिसीव होता है या रिसीवेबल रिसीव होने वाला है सेंट्रल गवर्नमेंट से या स्टेट गवर्नमेंट से या लोकल अथॉरिटी से, ठीक है, किसी इंडिविजुअल को या उसके लीगल हेयर को in the form of compensation, ठीक है, कंपनसेशन के फॉर्म में अगर कोई भी अमाउंट रिसीव होता है, ठीक है, तो दैट इज एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड होता है, ठीक है, वो एग्जेम्प्टेड होता है, कंपनसेशन ऑफ डिजास्टर वो एग्जेम्प्टेड होता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सातवां point, seventh point, seventh point क्या है? लाइफ इंश्योरेंस मनी। तो आप जानते हैं लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी कराए, कराते हैं लोग, ठीक है। तो उसके तहत जो भी सम रिसीव होता है, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, अ, जो लोग कराते हैं, तो जो भी सम रिसीव होता है under life insurance policy including bonus, life insurance policy का जो सम अमाउंट है प्लस बोनस, ये जो होता है दिस इज एग्जेम्प्टेड। ये क्या होता है, इस पे टैक्स नहीं लगता है, that income is exempted under section ten ten D, ठीक है। और ये वाला सेक्शन काफी इंपॉर्टेंट है अंडर सेक्शन टेन टेन डी। जितने भी जॉब होल्डर्स होते होंगे उन्हें ये, जैसे मुझे भी सारे सेक्शन तो बहुत नहीं याद है, लेकिन कुछ कुछ सेक्शन जैसे सेक्शन एट्टी सी, सेक्शन टेन टेन डी, ये सब कोई भी अगर सर्विस क्लास में है ना, सर्विस क्लास या मतलब कोई भी, अ, इनकम अर्न कर रहा है, कोई भी जॉब होल्डर है ना, तो उसको कुछ सेक्शन तो अच्छे से पता है, क्योंकि ये सब जो है ना हमारे टैक्स एग्जम्पशन में, क्योंकि इसके तहत, अ, कुछ इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं और फिर टैक्स, अ, मतलब क्या लीजिए टैक्स बेनिफिट हम ले सकते हैं। तो ये सेक्शन टेन टेन ए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही सेक्शन एट्टी सी भी आगे चल के पढ़ाऊंगी, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये कुछ सेक्शन हम सबको याद रहते हैं, ठीक है, जो भी जॉब होल्डर है उसे ये सब सेक्शंस तो पता है। तो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी अगर किसी ने कराई है और उसके तहत लाइफ इंश्योरेंस मनी रिसीव हो रहा है, तो जो भी सम रिसीव हो रहा है including bonus, sum life insurance policy का जो सम है इंक्लूडिंग बोनस जो है दैट इज एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड होता है टैक्स से, ठीक है। लेकिन उसके साथ कुछ कंडीशन अप्लाई है, ठीक है, लेकिन उसके साथ कुछ कंडीशन अप्लाइड है और ये कंडीशन आप एक बार बुक से पढ़ लीजिएगा डिटेल में, ठीक। बट इसमें कुछ और पॉइंट्स भी हैं, जैसे आपने यूलिप का नाम सुना होगा। यूलिप, यूलिप क्या होता है? Unit link insurance plan. ULIP बहुत पॉपुलर है, ULIP, unit link insurance plan. तो बेसिकली ये भी एक लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट होता है यूलिप, ठीक है। जैसे टर्म लाइफ इंश्योरेंस होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे ही ट्रेडिशनल प्लान होते हैं, ऐसे ही एक यूलिप होता है, यूनिट लिंक इंश्योरेंस प्लान। इसकी खास बात क्या होती है कि यहाँ पे रिस्क कवर तो मिलता ही है, लाइफ कवर तो मिलता ही है, plus it is an investment, ये एक इन्वेस्टमेंट भी है यूलिप, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो पैसा होता है वो मार्केट में इन्वेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो यूलिप जो होता है इट्स अ इंश्योरेंस प्रोडक्ट जिसमें रिस्क कवर प्लस इन्वेस्टमेंट दोनों होता है, तो ये यूलिप होता है। तो यूलिप क्योंकि ये भी एक लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग थोड़ा सा एक क्लॉज है इसमें कि no exemption under section ten ten D shall be available in respect of ULIP, ठीक है। कोई भी एग्जेम्पशन सेक्शन टेन टेन डी के तहत यूलिप प्रोडक्ट पे नहीं दिया जाता है, वो यूलिप प्रोडक्ट जो इशू किए गए हैं ऑन या आफ्टर फर्स्ट फरवरी 2021, फर्स्ट फरवरी 2021 के पे या उसके बाद जो भी यूलिप प्रोडक्ट इशू किए गए हैं उन पे एग्जेम्पशन नहीं मिलता है, अगर इफ अगर उनका जो अमाउंट ऑफ प्रीमियम पेबल है, ठीक है, any of the previous year during the term of the policy, यानी पॉलिसी के टर्म में किसी भी पिछले सालों में अगर जो भी प्रीमियम का अमाउंट दिया गया है वो अगर ढाई लाख से ज्यादा है तो उस यूलिप पे टैक्स एग्जम्पशन नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये एक क्लॉज है, थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए, ठीक है।
और एक और इंपॉर्टेंट बात है, और ये बहुत अच्छी बात है कि exemption will be available if the sum is received on the death of the person, ठीक है। देखिए लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जो ली जाती है अगर पर्सन की डेथ हो जाती है, ठीक है, और अगर डेथ होने पे वो सम अमाउंट मिल रहा है तो उस केस में that is exempted from tax, और ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि अगर डेथ होने पे वो जो अमाउंट मिल रहा है उस पर अगर टैक्स लग जाएगा तो वो अमाउंट ऑलरेडी कम हो जाएगा ना, तो ये अच्छी बात है कि अगर डेथ होने पे वो अमाउंट मिलता है तो दैट इज टैक्स एग्जेम्प्टेड, वो टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है, राइट। तो ये हो गया सेवेंथ पॉइंट। आ जाइए आठवें पॉइंट पे। आठवां पॉइंट क्या है? Any payment from Sukanya Samriddhi account. Sukanya Samriddhi account के तहत कोई भी अगर पेमेंट रिसीव हो रहा है तो that is exempted from tax, ठीक। अब ये सुकन्या समृद्धि अकाउंट क्या होता है? तो Sukanya Samriddhi account government of India का एक इनिशिएटिव है, ठीक है। ये एक सेविंग स्कीम है जिसमें कुछ बेनिफिट्स दिए जाते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च किया है। ये स्कीम बेसिकली उन पेरेंट्स के लिए है जिनकी गर्ल चाइल्ड है, ठीक है। तो बेसिकली गर्ल चाइल्ड एजुकेशन, ठीक है, जो गर्ल चाइल्ड है उनके फ्यूचर एजुकेशन के लिए, उनके ब्राइट फ्यूचर के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कुछ सेविंग अकाउंट स्कीम कुछ लॉन्च की है, ठीक है। इसके तहत कुछ बेनिफिट्स दिए जाते हैं, हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट है और भी कुछ बेनिफिट्स हैं, तो वही है सुकन्या समृद्धि अकाउंट, ठीक है। तो जो भी पेमेंट रिसीव होता है अंडर दिस अकाउंट तो that is exempted from tax, right. चलिए अगला देखते हैं नाइन्थ पॉइंट। नाइन्थ पॉइंट क्या है? Payment from national pension system trust, ठीक है, payment from national pension system trust. तो कोई भी पेमेंट अगर नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट के तहत कोई भी पेमेंट रिसीव हो रहा है एसएससी को, ठीक है, on the closure of account, अगर ये जो नेशनल पेमेंट सिस्टम ट्रस्ट के तहत जो भी पेंशन अकाउंट है वो अब क्लोज हो रहा है, ठीक है, तो उस पर जो भी पेमेंट मिल रहा है, या अगर ही जो एसएससी है he is opting out of the pension scheme, वो अगर पेंशन स्कीम से ऑप्ट आउट कर रहा है तो उस केस में up to sixty percent of total amount, जो भी sixty percent of total amount payable to him shall be exempted, यानी जो भी पूरा अमाउंट उसको मिलना था उसका सिक्सटी परसेंट जो अमाउंट होगा उस पर टैक्स, वो टैक्स एग्जेम्प्टेड होगा, उस पर उसे टैक्स नहीं देना है, ठीक। तो ये हो गया नाइन्थ पॉइंट। टेंथ पॉइंट क्या है? Partial withdrawal from national pension system trust, यानी अगर जो एम्प्लॉय है, ठीक है, फ्रॉम अगर वो पार्शियल विड्रॉल कर रहा है, ठीक है, यानी कुछ अमाउंट विड्रॉ कर रहा है, ठीक है, पार्शियल विड्रॉल कर रहा है employee from national pension system trust से, अगर वो पार्शियल विड्रॉ कर रहा है तो उस केस में up to 25% of the amount of contribution made by him, यानी उस पेंशन में जो भी उसने कंट्रीब्यूशन किया है उसका 25% जो है दैट वुड बी एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड होगा टैक्स से अगर वो पार्शियल विड्रॉल कर रहा है तो, ठीक है। तो ये हो गए टेन पॉइंट्स, बाकी अभी मैं इक्कीस पॉइंट कवर करूंगी टोटल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने फर्स्ट चैनल जो accounting masterclass के नाम से मेरा पहला चैनल है उसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगी।
This is the list of subject. ये वो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं अपने फर्स्ट चैनल accounting masterclass पे कवर कर चुकी हूँ आज की तारीख यानी नवंबर 2022 तक। अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद देख रहे हैं तो इसमें मैं काफ़ी न्यू सब्जेक्ट ऐड कर चुकी होंगी। ये अभी तक है नवंबर 2022 तक, तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा, इसकी हेल्प से पढ़िएगा। साढ़े पाँच सौ से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स मैंने उस चैनल पे अपलोड किए हैं, तो ये सब आपके लिए किया है, ज़रूर इसको सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करिएगा, तभी आपको जो मेरे अपकमिंग वीडियोस होंगे उनकी नोटिफिकेशन मिल पाएगी। वैसे सब्सक्राइब तो आपको मेरे दोनों चैनल कर लेने हैं, ठीक है। और लेक्चर यूजफुल लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे बताते रहा करिए कि अगला लेक्चर वीडियो आप किस सब्जेक्ट पे चाहते हैं, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर इन लेक्चर वीडियोस को शेयर किया करिए। और अगर आपको मेरे चैनल पे जो अपलोडेड वीडियोस हैं उनके नोट्स चाहिए, then you can download my application. आप मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं Google Play Store से, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। इलेवेंथ पॉइंट, इलेवेंथ पॉइंट यानी कौन सी ऐसी इनकम है, ठीक है, that is exempted from tax other than, जहाँ पे उन एसेसीज की हम बात कर रहे हैं जो न तो एम्प्लॉय हैं न इंस्टीट्यूशन है, यानी इंस्टीट्यूशन और एम्प्लॉय को छोड़ के बाकी जितने भी एसेसीज हैं उनका केस हम पढ़ रहे हैं कि उनकी कौन सी ऐसी इनकम है that is exempted from tax, जो टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, एग्जेम्प्टेड इनकम हम पढ़ रहे हैं बेसिकली, ठीक है। तो इलेवेंथ पॉइंट क्या है, इंटरेस्ट ऑफ डिफरेंट टाइप्स, यानी कुछ इंटरेस्ट की इनकम होती है that is fully exempted from tax, ठीक है। कुछ इनकम होती है जो इंटरेस्ट के फॉर्म में होती है वो कंप्लीटली एग्जेम्प्टेड होती है टैक्स से, ठीक है। Interest and premium on redemption of notified securities, bond and certificate. कुछ नोटिफाइड सिक्योरिटीज हैं, कुछ बॉन्ड्स हैं, कुछ सर्टिफिकेट हैं जिन पे जो इंटरेस्ट मिलता है या उनको अगर रिडीम किया जाता है प्रीमियम पे तो जो भी इनकम होती है that is exempted from tax, ठीक है। जैसे अब वो कौन से ऐसे बॉन्ड है, कौन सी ऐसी सिक्योरिटी है, तो जैसे नेशनल डिफेंस गोल्ड बॉन्ड हुआ 1980, या स्पेशल बियरर बॉन्ड 1991, या पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस का कैश सर्टिफिकेट हुआ, या पोस्ट ऑफिस का क्यूमुलेटिव टाइम डिपॉजिट अकाउंट हुआ, और भी बहुत सारे हैं। तो इन सब पे जो भी इंटरेस्ट इनकम रिसीव होती है that is exempted from tax, ठीक। ट्वेल्थ पॉइंट, बारहवां पॉइंट क्या है, एजुकेशनल स्कॉलरशिप। एजुकेशनल स्कॉलरशिप तो हम जानते हैं ये स्कॉलरशिप क्या होती है। स्कॉलरशिप बेसिकली पढ़ने के लिए जो भी कॉस्ट ऑफ एजुकेशन है उसको कवर करने के लिए जो भी ग्रांट मिलती है दैट इज स्कॉलरशिप। तो स्कॉलरशिप चाहे गवर्नमेंट से मिली हो चाहे कोई भी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से, जो भी अगर एजुकेशन के पर्पज से जो भी कॉस्ट ऑफ एजुकेशन को कवर करने के लिए जो भी स्कॉलरशिप दी जा रही है दैट इज फुल्ली एग्जेम्प्टेड। ये फुल्ली एग्जेम्प्टेड होती है, इस पर टैक्स नहीं लगता। बहुत अच्छी बात है ये। चलिए अगला क्या है, allowances of MPs, MLA, MLC.
यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और जो एमएलएज होते हैं, जो एमएलसीज होते हैं, इनकी जो भी जो भी इनको अलाउंसेस मिलते हैं, ठीक है, अलाउंसेस जैसे डीए, डीए क्या होता है, डेली अलाउंसेस, ठीक है, that is completely exempted from tax, ये कंप्लीटली एग्जेम्प्टेड होता है, ठीक है। एंड एनी अदर अलाउंसेस, कुछ और भी जितने भी दूसरे अलाउंसेस मिलते हैं एमपीज को, एमएलएज को, एमएलसीज को, इन पॉलिटिशियन को जो भी अलाउंसेस मिलते हैं, अदर अलाउंसेस प्लस डीए, ये सब एग्जेम्प्टेड होता है टैक्स से। कितनी अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्टीन पॉइंट, फोर्टीन पॉइंट क्या है, अवार्ड्स। फोर्टीन पॉइंट क्या है, अवार्ड्स। कोई भी payment, any payment made whether in, any payment made whether in cash और इन काइंड, ठीक है। तो कोई भी अवार्ड अगर पब्लिक इंटरेस्ट में दिया जा रहा है, ठीक है, कोई भी अवार्ड जो पब्लिक इंटरेस्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या कोई भी दूसरी बॉडी से जो अवार्ड रिसीव हो रहा है, दैट इज कंप्लीट, चाहे वो कैश के फॉर्म में अवार्ड हो, चाहे वो काइंड के फॉर्म में अवार्ड हो, ठीक है, अगर कोई भी अवार्ड पब्लिक इंटरेस्ट में दिया जा रहा है तो दैट इज कंप्लीटली एग्जेम्प्टेड, वो एग्जेम्प्टेड है टैक्स से, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट फिफ्टींथ क्या है, pension of gallantry awardee. Gallantry awardee मतलब वीरता पुरस्कार जिन लोगों को मिलता है, ठीक है। तो जो भी पेंशन रिसीव हो रही है ऐसे इंडिविजुअल को, ठीक है, ऐसे इंडिविजुअल को who has been awarded for the service in state government या स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट में जिन जिन इंडिविजुअल ने सर्विस की है, ठीक है, और उन्हें परमवीर चक्र अवार्ड या महावीर चक्र अवार्ड या वीर चक्र अवार्ड या कोई भी दूसरा गैलेंट्री अगर अवार्ड मिला हुआ है तो उस केस में उनकी जो भी पेंशन है that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्ट है। और ये बहुत अच्छी बात है। सोचिए जो सोल्जर्स होते हैं वो हमारे देश की, मतलब हमारे बॉर्डर की सिक्योरिटी कर रहे होते हैं, हमारे देश की सेवा कर रहे होते हैं, तो ये तो बहुत अच्छा स्टेप है, ठीक है। और अगला स्टेप भी ये मुझे बहुत अच्छा ये क्लॉज लगा। अगला है family pension of a member of armed force, ठीक है। जो भी फैमिली पेंशन जो रिसीव, फैमिली पेंशन मतलब सपोज करिए जो भी आर्म फोर्स में जो पर्सन रहा हो, ठीक है, या पैरामिलिट्री फोर्सेस में जो पर्सन रहा है और उसकी ड्यूरिंग इट्स ऑपरेशनल ड्यूटी, ठीक है, यानी अगर वो ड्यूटी के दौरान अगर वो शहीद हो गया है और उसकी फैमिली को पेंशन मिल रही है, उसकी जो विडो है या जो उसके बच्चे हैं या उसके जो नॉमिनेटेड लीगल हेयर है उन्हें जो भी फैमिली पेंशन मिल रही है, तो that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड होती है और ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। बट इसमें कुछ कंडीशन अप्लाइड है। कंडीशन ये है कि वो जो आर्म फोर्स का पर्सन है उसकी डेथ हुई हो during its duty, operational duty के दौरान हुई हो, प्लस कुछ और भी प्रिस्क्राइब कंडीशन है, अगर वो फुलफिल होती है तो उस केस में family pension is exempted from tax, ठीक।
तो ये हो गया 16 पॉइंट। 17 पॉइंट क्या है? 17 पॉइंट है, हम जानते हैं इंडिया में कुछ जगहों पे जैसे जयपुर हुआ, भोपाल हुआ, वहाँ पे, अ, देयर आर पैलेस, पैलेस हैं, राजा लोग रहते हैं, ठीक है, तो उनको भी टैक्स बेनिफिट, उनके लिए भी, अ, टैक्स एग्जेम्पशन है, ठीक है, मतलब, टैक्स फ्री इनकम है। तो उनके केस में क्या होता है, annual value of one palace of ruler of Indian state, ठीक है, जो एनुअल वैल्यू है, अगर उनके कई पैलेसेस हैं, ठीक है, कई महल हैं, तो एक महल की जो एनुअल वैल्यू है, ठीक है, एक महल की जो एनुअल वैल्यू है in the occupation of a ruler, यानी रूलर जो राजा है उसने वो ऑक्यूपाइड किया हो, मतलब उसमें वो रह रहा हो, ठीक है, ऑक्यूपाइड किया हो, तो उसके एक पैलेस की जो एनुअल वैल्यू है ना, ठीक है, दैट इज फुल्ली एग्जेम्प्टेड, वो फुल्ली एग्जेम्प्टेड होगी, उस पर टैक्स नहीं देना होगा। ये अच्छी बात है। एंड, uh, लेकिन इसमें एक क्लॉज ये है कि if the portion of the palace is lent out on rent, अगर उन्होंने अपने पैलेस का कुछ पोर्शन लेंट आउट किया हुआ है, ठीक है, सॉरी, uh, मतलब रेंट आउट किया हुआ है, ठीक है, तो उस केस में उस पोर्शन की जो एनुअल वैल्यू है वो एग्जेम्प्टेड नहीं होगी, ठीक, उसे इंक्लूड नहीं किया जाएगा, राइट। तो ये थोड़ा सा क्लॉज है, इसका ध्यान रखना है। अगला जो 18 पॉइंट है, ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है, इनकम ऑफ शेड्यूल्ड ट्राइब। तो, अ, जो शेड्यूल्ड ट्राइब, जो एसटी कैटेगरी के, ठीक है, अ, वो इंडिविजुअल जो मेंबर हो एसटी कैटेगरी शेड्यूल्ड ट्राइब के, ठीक है, और वो ट्राइबल एरियाज में अगर वो रह रहे हैं, ठीक है, रिसाइडिंग इन ट्राइबल एरियाज, यानी एसटी जो शेड्यूल्ड ट्राइब के वो मेंबर जो ट्राइबल एरियाज में रह रहे हैं, या फिर, अ, एसटी कैटेगरी के लोग जो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम, लद्दाख ऐसे रीजन में रह रहे हैं, उनकी जो भी इनकम है that is exempted from tax, वो टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, ठीक है, उस पर उन्हें टैक्स नहीं देना, उनकी इनकम पे टैक्स नहीं देना उन्हें, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि ये जो एरियाज हैं ये इतने ज़्यादा डेवलप नहीं है, तो यहाँ पे इनकम का सोर्स ही बहुत कम है, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, कि इन्हें टैक्स बेनिफिट दिया गया है कि इन, इनकी जो ये इनकम होगी that is exempted from tax, ठीक। नेक्स्ट है certain income of Sikkimese. Sikkimese यानी वो इंडिविजुअल जो सिक्किम में रह रहे हैं, ठीक है, तो कुछ इनकम जो सिक्किमीज की है that is also exempted from tax, ठीक है, उन्हें भी टैक्स एग्जेम्पशन मिला हुआ है, लेकिन इसमें कंडीशन अप्लाइड है जो आप बुक से पढ़ेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं income of minor child. Income of minor child, तो अगर सपोज करिए कोई इंडिविजुअल है जिसकी इनकम में माइनर चाइल्ड की भी इनकम इंक्लूडेड है, ठीक है, कोई इंडिविजुअल है जिसकी इनकम इंक्लूड करती है income of his minor child, चाहे एक चाइल्ड चाहे माइनर चिल्ड्रन, एक से ज्यादा बच्चों की इनकम उसकी इनकम में अगर इंक्लूडेड है, तब उस केस में जो इंडिविजुअल है वो इंटाइटल है टू एग्जम्पशन, वो एग्जम्पशन के लिए इंटाइटल है। लेकिन कंडीशन अप्लाई कि एग्जम्पशन कितना मिलेगा, तो एग्जम्पशन मिलेगा एक्चुअल अमाउंट। इवन ये एमसीक्यूज में बहुत पूछा जाता है कि कितना मिलेगा, ये वाला क्वेश्चन मैंने बहुत देखा है, तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए।
कि उसको एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, या तो एक्चुअल अमाउंट या 1500 in respect of each minor child, whichever is less. ठीक है, अगर कोई इंडिविजुअल है उसकी इनकम में income of his minor child is included, तो उस केस में जो इंडिविजुअल है वो एग्जेम्पशन के लिए इंटाइटल है। ठीक है, बट उसमें एग्जेम्पशन कितना मिलेगा, उसे एग्जेम्पशन मिलेगा एक्चुअल अमाउंट या फिर 1500 in respect of each minor child. अगर दो बच्चे हैं तो 1500 1500, ठीक है, 1500 in respect of each minor child, इन दोनों अमाउंट में से जो कम हो, एक्चुअल अमाउंट, ठीक है, and 1500 in respect of each minor child, इन दोनों में से जो कम होगा उस पे वो एग्जेम्पशन है, ठीक है, वो उस पे टैक्स नहीं लगेगा। ठीक, ये बीसवां पॉइंट हो गया। Last point, twenty first point क्या है, income from an international sporting event. ठीक है, तो कोई भी स्पेसिफाइड इनकम, ठीक है, जो नोटिफाई किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने और वो इनकम डिराइव हो रही है किससे, इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट से। इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट से जो भी इनकम डिराइव हो रही है that is exempted from tax. लेकिन अगेन इसमें कंडीशन अप्लाइड है। पहली कंडीशन क्या है कि that event must be held in India, वो जो इवेंट है वो कहाँ हुआ हो, इंडिया में। दूसरा क्या है, that event is approved by international bodies. ठीक है, इंटरनेशनल बॉडीज उसको अप्रूव कर रही हो और वो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट हो, ठीक है, और दो से ज्यादा कंट्रीज उस इवेंट में पार्टिसिपेट कर रही हो, तो उस केस में उस, इस इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट से जो भी इनकम होती है ना, that is exempted, वो एग्जेम्प्टेड होती है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट थे, I hope आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। वैसे ये जो पॉइंट है ना एग्जेम्पशन फ्रॉम इनकम, ये आप एक बार जो भी बुक आप फॉलो कर रहे हैं ये वीडियो देखने के बाद एक बार बुक रीड जरूर करिएगा। इससे क्या होगा, ये पॉइंट आपके और क्लियर हो जाएंगे। तो 21 पॉइंट सफिशिएंट है आपको, इवन 10 पॉइंट 5 पॉइंट कुछ एग्जाम में लिखने को आएंगे, तो 21 पॉइंट मैंने डिस्कस कर लिए हैं for all SSCs other than employee and institution. अब अगले लेक्चर में मैं एम्प्लॉय एंड इंस्टीट्यूशन के केस में, ठीक है, एम्प्लॉय का अगर केस है कि एम्प्लॉय की कौन-कौन सी इनकम एग्जेम्प्टेड होती है और इंस्टीट्यूशन की कौन-कौन सी इनकम एग्जेम्प्टेड होती है, ये दोनों जो पॉइंट, ये दोनों जो सब हेडिंग है, ये अब हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे और उसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है, ये जो चैप्टर है, ये फिनिश हो जाएगा। ठीक, उसके बाद हम salary, income from salary start करेंगे, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर वीडियो में, और लेक्चर यूजफुल लगा हो तो लाइक कर दीजिए, फिर उसके बाद वीडियो को क्लोज करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.